हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं सामंतवाद की विशेषताएं। सामंतवाद की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। दरअसल सामंतवाद के बारे में मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है जिसमें कि samantvad kya hai, samantvad की परिभाषा और सामंतवाद की विशेषताओं के बारे में भी उसमें बताया गया है। लेकिन ये वीडियो मैंने अलग से बनाया है सामंतवाद की विशेषताओं के बारे में, केवल इसी के लिए यह वीडियो है। तो अगर आप सामंतवाद के बारे में जो है और जानना चाहते हैं तो आपको उस वीडियो को देखना चाहिए। चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सामंतवाद की बहुत सारी विशेषताएं होती हैं, लेकिन मुख्य विशेषताओं के बारे में हम लोग जानेंगे इसमें। देखिए, इसकी सबसे पहली विशेषता थी कि राजा सर्वोच्च सत्ताधारी होता था। जो सामंतवादी व्यवस्था थी उसमें राजा जो होता था वो सबसे मतलब ऊंचा पद राजा का होता था। जैसे राजा होता था सबसे ऊंचा पद, ठीक है, यहाँ पर राजा हो गया, ठीक है। राजा के बाद यहाँ पर फिर आते थे सामंत लोग। राजा के बाद फिर सत्ता वाले जो लोग होते थे, मतलब कि वो सामंत होते थे यहाँ पर, ठीक है। राजा के बाद सामंत लोग होते थे और यही सामंत के नीचे, सामंत के नीचे ही जो मजदूर लोग, किसान लोग, ठीक है, वो सभी लोग काम करते थे इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर छोटे-छोटे जो लोग होंगे, यहाँ पर वो मजदूर लोग होंगे, किसान लोग होंगे, ठीक है। और ये जो है ये सामंत लोग हैं ये सब। तो सबसे ऊंचा पद राजा का होता था। उसके बाद राजा क्या करता था कि अपने ज़मीन वगैरह को, जो है ज़मीन होता था उसका, वो जो सामंत लोगों को दे दिया जाता था, ठीक है। राजा जो था वो सामंत लोगों को दे देता था कि तुम इसकी जो है रक्षा करना और इसको स-, इसका जो है सही उपयोग करो, ठीक है। लेकिन सामंत लोग क्या करते थे कि वो लोग किसानों को, आ, देते थे भूमि, जो है ज़मीन देते थे खेती करने के लिए, और खेती करने के लिए ज़मीन देते थे तो उसी के लिए वो लोग, जो सामंत लोग थे वो किसानों से अपनी सेवा करवाते थे, यानी किसानों को अपना जो है, आ, सेवक बना करके रखते थे। चलिए आगे और जानेंगे हम लोग। अब इसकी दूसरी विशेषता क्या है। अच्छा, पहली विशेषता तो मैंने बताया ही नहीं। यहाँ पर देखिए, पहली विशेषता क्या है कि सामंतवादी व्यवस्था में राजा समाज में सर्वोपरि स्थान प्राप्त करता था और उसके अधीनस्थ अन्य छोटे-छोटे सामंत थे जो राजा की सहायता करते थे। सामंतों की अधीनता में कृषक वर्ग कार्य करता था। जो सबसे ऊंचा पद था राजा का था, उसके बाद छोटे-छोटे सामंत आते थे और उन्हीं सामंतों के नीचे कृषि लोग जो सॉरी कृषक लोग जो थे, किसान लोग थे, वो लोग कार्य करते थे।
दूसरी इसकी विशेषता है कि राजा के सहायक सामंत होते थे। जो राजा के सहायक होते थे वो सामंत लोग ही होते थे। सामंतों के पास जागीरें हुआ करती थी जिनको वह कृषकों में बांट दिया करते थे। सामंत राजा को सैनिक सहायता भी देते थे। वे अपने क्षेत्रों के निरंकुश शासक होते थे, दासों को बेगार देते थे और सामंतों को अपने क्षेत्र में न्याय का अधिकार भी प्राप्त था। जो सामंत लोग होते थे वो राजा को मतलब खुश रखने के लिए राजा की सुरक्षा का ध्यान रखते थे, राजा को सैनिक देते थे, सैनिक सहायता देते थे, ठीक है। मतलब कि सैनिक अगर घट जाता था तो सैनिक जो है उपलब्ध करवाते थे। और जो सामंत लोग थे वो अपने क्षेत्र में मतलब कि जो जितने भी किसान लोग थे उसके अधीन में काम कर रहे थे उस सामंत के, वो सामंत क्या करता था कि उसको न्याय का भी अधिकार था। मतलब मान लीजिए ये सामंत है, ठीक है, और ये सामंत है और इसके अधीन जितनी भी भूमि है, ठीक है, जितने भी किसान लोग हैं उन सभी क्षेत्र में इस सामंत को न्याय का अधिकार था। मतलब कि निरंकुश शासन था इसका। मतलब कि कोई भी इसको जो है आ, मतलब कि ये जो चाहता था वही होता था यहाँ पर, ठीक है। मतलब इसके एरिया में, इसके ज़मीन में, इसके अधीन जो किसान लोग थे, जो यह चाहता था वही होता था, उन लोगों से वही करवा सकता था, ठीक है। एकदम पूरा निरंकुश शासन था। अब चलिए तीसरी विशेषता क्या है, सॉरी यहाँ पर तीसरी विशेषता क्या है कि सामंतशाही प्रथा ने समाज को दो वर्गों में विभाजित कर दिया। एक तो हो गए भूमिपति वर्ग तथा दूसरा हो गए निर्धन किसान लोग। कृषकों से उन उनकी भूमि की उपज या पर्याप्त अंश सामंत ले लिया करते थे और कृषक या दास वर्ग दरिद्र जीवन ही व्यतीत करते थे। देखिए सामंतवाद जब हुआ तो उससे समाज दो वर्गों में बट गया। पहला तो जो सामंत लोग थे, जमींदार लोग थे, जागीरें होते थे उनके पास, और दूसरा हो गया किसान वर्ग, ठीक है। ये दो वर्ग में बट गया। किसान वर्ग खेती करते थे और क्या, और सामंत लोग जो है पर इनका जो है टैक्स वगैरह, कर वगैरह बहुत ज़्यादा लेते थे, जितना चाहे उतना कर वगैरह ले लेते थे, ठीक है। इनकी उपज का बहुत ज़्यादा हिस्सा ले लेते थे, जिसके कारण किसान लोग और गरीब होते गए और सामंत लोग और अमीर होते गए। तो इस तरह से दो भागों में बट गया। अगली विशेषता है चौथा कि दास प्रथा।
सामंत दासों से बेगार करवाते थे। दासों को अपनी स्वामी के सम्मुख प्रतिज्ञा करनी पड़ती थी कि प्राप्त भूभाग के लिए मैं आपका सेवक हूँ और सदैव सद्भाव से आपकी सेवा करूँगा। इस प्रकार भूदान के प्रतिरूप में सेवा की प्रतिज्ञा सामंत की एक विशेषता थी। ये सेवक दास ही होते हैं, सॉरी दास ही होते थे। देखिए, जो सामंत लोग होते थे, जब किसानों को भूमि देते थे तो किसान से एक प्रतिज्ञा करवाते थे कि प्राप्त भूभाग के लिए, यानी जो आप ज़मीन मुझे दे रहे हैं उस ज़मीन के लिए मैं आपका सेवक हूँ, मैं आपकी सदा सेवा करूँगा, ठीक है, सदैव सद्भाव से आपकी सेवा करूँगा। ये प्रतिज्ञा करवाते थे किसानों से, जिसके कारण सामंतों को उनका जो है दास मिल जाता था, उनका सेवक मिल जाता था, ठीक है, और किसान लोग उनकी सेवा करते थे। तो उसी समय से दास प्रथा का भी प्रचलन काफ़ी बढ़ गया था। अगली विशेषता है जागीरदारी प्रथा, ठीक है, पांचवी विशेषता है, अंतिम विशेषता है जागीरदारी प्रथा। देखिए, राजा अपनी सारी भूमि शक्तिशाली सामंतों में वितरित कर देता था और ये सामंत उसे कृषकों को खेती के लिए दे दिया करते थे। समाज में सामंतों की स्थिति बहुत ही सुदृढ़ होती थी। जो राजा जो थे वो जमीन देते थे जो है सामंतों को, ठीक है, और इसी जमीन जब देते थे उन्हें तो उसी को जागीर कहा जाता था, ठीक है, उसका मालिक हो गया सामंत लोग तो उसी को जागीर कहा जाता था, ठीक है। जागीर अलग शब्द नहीं है, वही है जागीर, ठीक है, मतलब कि कोई चीज़ संभाल करके रखने के लिए दे दिया कोई चीज़, उसी को जागीर कहा जाता है। तो जो है कृषकों को खेती करने के लिए सामंत लोग दे दिया करते थे और जो सामंतों की स्थिति थी वो बहुत ही मजबूत थी, समाज में बहुत ज़्यादा ही मजबूत थी, क्योंकि उनके पास भूमि था और कृषक लोग उसके अधीन कार्य करते थे, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आप लोग बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आपके पास कोई सवाल है या कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, जल्द ही हम उसका सॉल्यूशन करेंगे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, धन्यवाद।